नमस्कार, मैं वीरेंद्र शर्मा स्वागत करता हूं आप सभी का एस चांद के ऑफिशियल YouTube चैनल में। आज आपके सामने सर्वाधिक लोकप्रिय पुस्तक तर्क शक्ति परीक्षण, जो एस चांद द्वारा प्रकाशित, जिसको डॉक्टर आर एस अग्रवाल ने लिखा है। इस चैनल पर आपको प्रत्येक टॉपिक पे वीडियो दिए जाएंगे। इस पुस्तक को दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, पार्ट फर्स्ट और पार्ट सेकंड। पार्ट फर्स्ट के अंदर हमारा आता है वर्बल Reasoning. वर्बल Reasoning होता है बिना चित्र वाली Reasoning. और इसके अंदर इसको भी दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, खंड फर्स्ट और खंड सेकंड। खंड फर्स्ट सामान्य मानसिक योग्यता, जिसमें 21 टॉपिक को कवर किया गया है। खंड सेकंड हमारा जो कथन निष्कर्ष पर आधारित है, इसके अंदर हमारे 8 टॉपिक कवर किए गए हैं। पार्ट सेकंड के अंदर नॉन वर्बल Reasoning आता है, इसमें हमारी ऐभाषिक तर्क शक्ति होती है, अर्थात जो बिल्कुल चित्र वाली Reasoning हमारी बनती है। तो आइए शुरुआत करते हैं आज की वीडियो। तर्क शक्ति परीक्षण में आज हमारा टॉपिक रहेगा रक्त संबंध, अर्थात ब्लड रिलेशन। तो इस टॉपिक की हम शुरुआत करेंगे। इस टॉपिक की सबसे पहले शुरुआत में मैं आपको पूरा जो बेसिक है वो आपको कराऊंगा। तो आइए शुरुआत करते हैं। जैसा कि हमारे परिवार में रिलेशन होता है, तो पहले मैं आपको रिलेशन समझाता हूं। देखिए, माता या पिता का बेटा, माता या पिता का बेटा होता है भाई। माता या पिता की बेटी बहन होती है, पिता के भाई, पिता के भाई चाचा होते हैं, पिता की बहन बुआ होती है, माता की बहन मौसी होती हैं। तो ये सारे रिलेशन आपको आने चाहिए। मैंने इसकी पूरी टेबल नोट करा दी आपके लिए। तर्क शक्ति परीक्षण में स्टार्टिंग में आपको टेबल दी गई है और उस टेबल को आप अच्छी तरीके से याद करें। ये आपको रिलेशन सारे तर्क शक्ति परीक्षण की स्टार्टिंग में आपको पूरी टेबल दी गई है। आप उस टेबल से रिलेशन में जो भी हमारा निकलता है उसको काफी अच्छे तरीके से आप कर सकते हैं। दूसरा जो हमारा बेसिक है, सेकंड, हमें ये ध्यान रखना है, जो भी बराबर के संबंध होते हैं, बराबर के संबंध होते हैं भाई बहन पति पत्नी, तो जो बराबर के संबंध होते हैं हम उन सभी संबंधों को बिल्कुल व्यक्ति के बराबर में रखेंगे। जैसे कि कोई व्यक्ति है, कोई हम व्यक्ति मान लेते हैं, अब इसका भाई, भाई बराबर का संबंध है, बराबर में रखेंगे। और हम भाई या बहन के लिए एक बीच में लाइन को भी लगा सकते हैं, ताकि जब हम क्वेश्चन को देखेंगे तो अगर आप लाइन लगाएंगे इनके बीच में तो आसानी से आप पहचान सकते हैं कि ये आपस में भाई और बहन है। अगर मुझे इस व्यक्ति की बहन दर्शाना है तो बहन आएगी इनके बिल्कुल बराबर में।
पति पत्नी भाई ये बिल्कुल बराबर माने तो ये आपस में सारे भाई बहन हैं। अगर मुझे इस व्यक्ति की पत्नी को रखना है तो मैं पत्नी को इसके बराबर में रखूंगा। तो मैंने आपको अभी तक दो तीन पॉइंट यहां पे क्लियर कराए हैं। व्यक्ति के लिए आपको प्लस लगाना है, महिला के लिए आपको माइनस लगाना है। बराबर के संबंध होते हैं भाई बहन पति पत्नी, उनको बराबर में रखना है। भाई या बहन के लिए हम लाइन का यूज कर सकते हैं ताकि जब हम क्वेश्चन का सॉल्यूशन करेंगे तो लाइन अगर हम स्टार्टिंग में लगाएंगे तो उससे हम आसानी से पहचान सकते हैं कि आपस में भाई और बहन है। अगर हम लाइन का यूज नहीं करेंगे तो ये आपस में पति और पत्नी है। अगर मुझे इस व्यक्ति के चाचा दर्शाने, चाचा चाचा होते हैं पिता के भाई, तो बड़े संबंध हमें ऊपर रखना है। जो भी हमसे बड़े संबंध होंगे उन्हें आप एक पीढ़ी ऊपर होंगे, इनको ऊपर रखेंगे आप। अगर मुझे इस व्यक्ति के चाचा दिखाने तो चाचा होते हैं पिता के भाई। इस व्यक्ति की बुआ दिखानी है, बुआ होती है पिता की बहन, ये बुआ होगी। अगर इस व्यक्ति की माता दर्शानी है, माता जो होती हैं वो होती है पिता की पत्नी। मौसी दिखानी है माता की बहन, मामा दिखाने है माता का भाई। तो इस तरीके से आप किसी भी रिलेशन को एक, एक किसी भी रिलेशन को आसानी से ग्राफ के द्वारा दर्शा सकते हैं। अब आते हैं हम छोटे संबंध। छोटे संबंध होते हैं जैसे बेटा बेटी भतीजा भतीजी, ये आपको नीचे रखना है। अगर मुझे इस व्यक्ति का बेटा दर्शाना है तो बेटा नीचे आएगा। तो ये मैंने आपको कुछ छोटे छोटे जो पॉइंट है उसमें आपको पूरा बेसिक क्लियर कराया है। मैं वापस एक बार और रिपीट आपके सामने कर देता हूं कि व्यक्ति के लिए प्लस लगाना है, महिला के लिए आपको माइनस लगाना है। इसके बाद बराबर के संबंध बराबर में रखने हैं, भाई बहन पति पत्नी। एक होते हैं हमसे बड़े संबंध माता पिता, ऊपर रखना है। अगर आपको दादा और दादी दिखाना है, दादा जो होते हैं वो पिता के भी पिता, इससे भी हमें ऊपर चलना है। अगर इस व्यक्ति का बेटा या बेटी दर्शाना है तो बेटा या बेटी के लिए हमें नीचे चलना है। तो अब मैं आपके सामने वन बाय वन करके तर्कशक्ति परीक्षण के मेन मेन क्वेश्चन आपके लिए जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उनको मैं आपको वन बाय वन करके अब कराऊंगा। और इस वीडियो को करने के बाद आप रक्त संबंध के किसी भी सवाल को बहुत ही आसानी से आप कर सकते हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं एक्सरसाइज। एक लड़के की तरफ इशारा करते हुए वीना ने कहा, वह मेरे दादा के इकलौते बेटे। वीना कहती है मेरे दादा का इकलौता बेटा, मेरे दादा के एक ही बेटा है, यानी कि वो वीना के पिता होंगे और वो पिता का बेटा है, तो पिता का बेटा होता है भाई। तो इस सवाल का आंसर बनेगा भाई। हम एक बार चित्र बना लेते हैं। वीना ने कहा, ये वीना लड़की है, वह मेरे दादा, दादा होते हैं पिता के पिता, हमने इसके कोई पिता मान लिए, पिता के भी पिता होते हैं दादा, और मेरे दादा के एक ही बेटा है, मेरे दादा का एक ही बेटा है तो वो वीणा का पिता हो गया, और वो आ, दादा के इकलौते बेटे का बेटा है, मेरे दादा के इकलौते बेटे का बेटा है, इसका मतलब ये जो लड़का है वो वीणा का भाई होगा। अब क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि लड़का वीणा से कैसे संबंधित है, तो लड़का वीणा का क्या लगेगा, तो लड़का वीणा का लगेगा भाई। तो इस सवाल का जो सही आंसर हमारा बनेगा वो बनेगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट देखो, एक्स वाई के बेटे के बेटे का भाई है, हमने वाई मान लिया, इसका कोई बेटा मान लिया और इसका भी कोई बेटा मान लिया। इसके बेटे के बेटे का भाई कौन है, एक्स। पहले क्वेश्चन को ध्यान से देखना है। मैंने आपको पढ़ाया था जो भी संबंध हमारे छोटे होते हैं तो छोटे संबंध हमेशा नीचे जाते हैं। एक्स वाई के बेटे के बेटे का भाई है। अब सवाल में यह पूछा जा रहा है कि एक्स वाई से किस प्रकार संबंधित है, तो भाई एक्स वाई का क्या लगेगा, पोता, क्योंकि ये इसका बेटा है और ये बेटा, ये इसका बेटा है और उसके भी ये लड़के हैं, तो बेटे के जो लड़के होते हैं वो लगते हैं पोते। अगर हमसे क्वेश्चन उल्टा पूछा जाता कि वाई एक्स का क्या लगेगा, तो वाई एक्स का क्या लगेगा, तो वाई होगा दादा या दादी। एक व्यक्ति का परिचय कराते हुए एक महिला ने कहा, एक व्यक्ति का परिचय कराते हुए महिला ने कहा यह मेरी मां। महिला कह रही है मेरी मां, ये हमने महिला मान ली, महिला की कोई मां है, मां की मां का इकलौता बेटा, मेरी मां की मां का इकलौता बेटा ये व्यक्ति है। तो पहले लिखा हुआ है महिला व्यक्ति की क्या लगेगी। देखिए ये इसकी बहन है, महिला इस व्यक्ति की क्या लगेगी, तो व्यक्ति की बहन, व्यक्ति की बहन की लड़की, तो बहन की जो लड़की होती है वो होती है भांजी। तो ऑप्शन नंबर आएगा हमारा डी। मंच पर एक महिला की ओर इशारा करते हुए मंजू ने कहा, मंजू कहती है, मंच पर एक महिला की तरफ इशारा करते हुए मंजू कहती है, मंजू कहती है वह मेरी मां। चलो मंजू मान लेते हैं, हम मंजू की कोई मां मान लेते हैं। वह मेरी मां का बेटा, मेरी मां का बेटा यानी इसका कोई भाई हो गया, मेरी मां के बेटे के पिता, इसके पिता यानी इसकी माता के पति हो गए, और उसकी ये बहन है, ये जो महिला है। सवाल को हमें ध्यान से देखना है। मंजू, एक महिला की ओर इशारा करते हुए मंजू ने कहा, मंजू कहती है कि मेरी मां, मेरी माँ का बेटा, मेरी माँ का बेटा यानी मंजू का भाई हो गया, और मंजू के भाई का पिता यानी दोनों के पिता आपस में पति पत्नी हो गए, और मेरे पिता की बहन, तो पिता की बहन। अब क्वेश्चन में बोला जा रहा महिला का मंजू से क्या संबंध है, तो ये जो महिला है वो मंजू की क्या लगेगी, तो महिला मंजू की क्या लगेगी, बुआ, क्योंकि इसका पिता, ये पति पत्नी है पिता, और ये पिता की बहन, पिता की जो बहन होती है वो होती है बुआ। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर सी। पुरस्कार प्राप्त करने वाले व्यक्ति को दिखाते हुए सरोज ने कहा, पुरस्कार प्राप्त करने वाले व्यक्ति को दिखाते हुए सरोज ने कहा, सरोज कह रही है वह मेरे चाचा की बेटी, सरोज, सरोज का चाचा, हम सरोज के कोई पिता मान लेते हैं और पिता के भाई हो गए चाचा, वह मेरी चाचा की बेटी, चाचा की बेटी मान ली, वह मेरे चाचा की बेटी का भाई है, ये व्यक्ति है, वह मेरे चाचा की बेटी का भाई है। अब क्वेश्चन में लिखा हुआ है व्यक्ति सरोज का क्या लगेगा। देखिए व्यक्ति सरोज का क्या लगेगा, ये दोनों आपस में भाई हैं तो ये लगेंगे चचेरा चचेरा भाई। तो व्यक्ति का सरोज के साथ क्या संबंध है, तो व्यक्ति सरोज का क्या लगेगा, व्यक्ति सरोज का लगेगा चचेरा भाई, क्योंकि ये दोनों भाई भाई हैं। तो चाचा एक तो हो गया चाचा का लड़का और एक होगी इसके पिता की लड़की। तो जब ये आपस में भाई हैं और भाई का लड़का और एक भाई की बहन, तो आपस में लगेंगे चचेरे भाई बहन। तो पहला व्यक्ति दिया हुआ है, व्यक्ति सरोज का क्या लगेगा, चचेरा भाई। एक महिला की ओर इशारा करते हुए नमन ने कहा, महिला की ओर इशारा करते हुए नमन ने कहा वह मेरी दादी। नमन ने कहा, चलो नमन मान लेते हैं, वह मेरी दादी, इसकी कोई मां मान ली और मां की मां, वह मेरी दादी का इकलौता बच्चा, वह मेरी दाद वह मेरी दादी का इकलौता बच्चा, तो इसकी मां होगी नमन की मां, इकलौता बच्चा, चाहे वो लड़का हो या लड़की हो। वापस दोबारा देखें, वह मेरी दादी का इकलौता बच्चा, दादी जो होती है वो माता की मां होती है और उसका इकलौता बच्चे की बेटी है, ठीक है, ये बेटी होगी। अब क्वेश्चन में बोला जा रहा है बेटी है यानी वो इसकी बहन होगी, ये जो महिला है, तो आप यहां पे महिला को लिख सकते हैं या महिला लिख दें। अब क्वेश्चन में लिखा गया महिला नमन की क्या लगेगी, तो महिला नमन की लगेगी बहन। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर ए। दोबारा देखें, नमन की मां की मां की इकलौती बच, इकलौती बच्ची, इकलौता बेटा या बेटी जो भी है लिखा हुआ है इकलौता बच्चा, इकलौते बच्चे में बेटा भी आ सकता है बेटी भी आ सकती है, और उसका उसका ये बेटा है। इसका मतलब महिला जो है, महिला और नमन आपस में भाई बहन है। अब पहले जो नाम दिया हुआ है महिला, तो महिला नमन की क्या लगेगी, बहन लगेगी। एक महिला की ओर इशारा करते हुए एक लड़की ने कहा, महिला की ओर इशारा करते हुए एक लड़की ने कहा वह मेरे पिता। लड़की ने कहा, चलो लड़की कह रही है, लड़की कहती है वह मेरे पिता, पिता ये हो गए, इसका इकलौता बेटा यानी इसका भाई हो गया। मेरे पिता का इकलौता बेटा, मेरे पिता का इकलौता बेटा वो लड़की का भाई हो गया। की दादी, इसकी जो दादी है, दादी आएगी इनके पिता की मां, दादी की बहू है, तो दादी की बहू यानी इनकी मां है, और ये महिला। क्वेश्चन में बोला जा रहा है महिला उस लड़की के साथ क्या संबंध है, तो महिला लड़की की क्या लगेगी, मां लगेगी, ऑप्शन नंबर बी। वापस देखें दोबारा, लड़की एक महिला की ओर इशारा करते हुए लड़की ने कहा, लड़की कह रही है मेरे पिता का इकलौता बेटा, इकलौता बेटा लड़की का भाई हो गया, और इसकी दादी, दादी होगी इसके पिता की माता, और इसकी इकलौती बहू है, इकलौती बहू यानी इसके पिता की पत्नी, पिता की पत्नी कौन होती है, माँ। तो बोला जा रहा है लड़की, महिला लड़की की क्या लगेगी, महिला लड़की की लगेगी माता। अरुण ने कहा यह लड़की मेरी मां के पोते की पत्नी है, मेरी मां के पोते की पत्नी है। दोबारा देखा, अरुण कह रहा है ये जो लड़की है, अरुण, अरुण ने कहा मेरी मां, अरुण की कोई मां है, मां का पोता, मां का पोता हो गया इसका लड़का, और इसकी पत्नी है लड़की। ये जो लड़की है, क्वेश्चन में बोला जा रहा है ये लड़की मेरी मां, अरुण की मां का पोता, पोता हो गया अरुण का लड़का, और उसकी ये पत्नी है। अब क्वेश्चन में बोला जा रहा अरुण लड़की का क्या लगेगा, अरुण लड़की का लगेगा ससुर, क्योंकि इसके पति का पिता, पति का पिता होता है ससुर। तो इस क्वेश्चन का आंसर आएगा ऑप्शन नंबर डी। एक संयुक्त परिवार में पिता, मां, तीन विवाहित पुत्र, एक अविवाहित बेटी है। बेटों में दो को दो बेटियां हैं और एक के एक बेटा है। तो पूछा जा रहा है कि परिवार में कितनी महिला सदस्य हैं, टोटल महिला सदस्य पूछा जा रहा है। तो महिला सदस्य एक मां हो गई, एक। अब यहां पे लिखा हुआ है तीन विवाहित बेटे हैं। जब तीन विवाहित बेटे हैं तो इनकी तीन पत्नियां होंगी, तो तीन महिला सदस्य यहां होगी, क्योंकि विवाहित में पति पत्नी दोनों होते हैं, तो तीन यहां पत्नियां होगी, तो तीन महिला सदस्य हमें यहां से मिलेंगे। आगे लिखा हुआ है बेटों में से दो के दो दो बेटियां हैं, दो बेट दो बेटे ऐसे हैं, दो बेटे ऐसे हैं, हालांकि तीन बेटे हैं, तो इनमें से दो बेटे ऐसे हैं जिनके दो दो बेटियां हैं, तो चार बेटी यहां से होगी। अब बोला जा रहा है और एक बेटा है, परिवार में कितने महिला सदस्य हैं। वापस दोबारा देखें, एक मां होगी, तीन यहां से आएंगे और एक अविवाहित बेटी और है, एक बेटी है तो एक सदस्य और प्लस होगा। टोटल जो सदस्य बनेंगे वो नौ बनेंगे। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर डी।
ए बी और सी बहनें हैं, जब ए बी और सी तीनों बहनें हैं तो बराबर के संबंध हमेशा बराबर में हमें रखने हैं। A B C, A B और सी बहनें हैं, चलो ए हो गया बहन माइनस बी हो गया और सी हो गया, तीनों फीमेल है माइनस लगाएंगे। डी ई का भाई है, अभी डी और ई आपको इस चार्ट में देखने को नहीं मिला है, जो नहीं होगा उसको हम लास्ट में लिखेंगे। आगे लिखा हुआ है ई बी की बेटी है, ई बी की बेटी है, चलो ई बेटी है माइनस, और डी इसका भाई है, ई का भाई डी है। पूछा जा रहा है ए डी से कैसे संबंधित है, तो ए डी की क्या लगेगी, मौसी लगेगी, क्योंकि देखिए इनकी ये माता और ये माता की बहन, तो माता की बहन होती है मौसी। पहले हमारा जो नाम है वो ए है, तो ए डी की क्या लगेगी, तो ए डी की लगेगी क्योंकि माता की जो बहन होती है वो होती है मौसी। क्यू आर का भाई है, क्यू आर का भाई है, देखिए क्यू भाई करेंगे प्लस, और किसका भाई है, आर का, क्यू भाई आर का, ये लाइन हो चुकी है। पी क्यू की बहन है, पी बहन है क्यू की, अगर पी क्यू की बहन है तो पी आर की भी बहन होनी चाहिए क्योंकि ये आपस में भाई बहन थे। टी एस का भाई है, टी और एस अभी हमें चार्ट में देखने को नहीं मिले हैं। एस आर की बेटी है, तो एस आर की बेटी है, तो आर की जो बेटी है वो नीचे रखेंगे एस। टी एस का भाई है, इसका भाई है टी, ये भी हो गया और ये भी हो गया। क्यू के चचेरे भाई और बहन कौन है, अब पूछा जा रहा है क्यू के चचेरे भाई बहन कौन है, तो भाई क्यू के चचेरे भाई बहन कौन है यहाँ पे, एस और टी। तो इस क्वेश्चन में एक ही ऑप्शन बन सकता है हमारा, एस और टी, एस और टी, ऑप्शन नंबर डी। हालांकि इसकी ये बुआ के बेटे भी हो सकते हैं, ठीक है, इसकी बहन के बेटे भी हो सकते हैं, पर परंतु इसमें हमें ऑप्शन के अकॉर्डिंग चलना है। तो इस सवाल का जो आंसर हो सकता है वो एस और टी हो सकता है। नेक्स्ट देखिए, एक इंफॉर्मेशन हमें दी गई है और ये क्वेश्चन हमारे पजल टाइप के क्वेश्चन होते हैं। कुछ इंफॉर्मेशन आपको दी जाती है और इसमें तीन, चार या पांच क्वेश्चन आगे आपसे पूछे जा सकते हैं। पहला जो क्वेश्चन हमारे सामने है, छह लोग A B C D E F के परिवार में दो विवाहित जोड़े हैं, छह नाम हमें दिए गए हैं और इसमें यह बता रहा है दो हस्बैंड और वाइफ हैं। डी ए की दादी और बी की मां है, सी बी की पत्नी और एफ की मां है। आगे लिखा हुआ है एफ ई की पोती है। जैसा कि हम ग्राफ पीछे बना रहे थे, बराबर के संबंध बराबर में, बड़े संबंध ऊपर होते हैं, छोटे संबंध हमारे नीचे होते हैं। सेम इसी तरह हमें फिर ग्राफ तैयार करना है। तो पहली लाइन आप ध्यान से देखें, डी ए की दादी और बी की मां है, डी बी की मां है और ए की दादी है।
दादी तभी लगेगी जब इसके पिता की ये माता है। तो डी बी की मां और ए की दादी है, दादी तभी लगेगी तो बी निश्चित तौर पे इसका पिता है। सी बी की पत्नी है, सी बी की पत्नी है तो बी की पत्नी आएगी इसके बराबर में सी। अगर सी बी की पत्नी है तो सी डी की बहू होगी और यहां पे ए की माता होगी और एफ की मां है। इसका मतलब सी एफ की मां है। देखिए सी ए की भी मां है और सी एफ की भी मां है, सी ए की भी मां है, सी एफ की भी मां है, तो इसका मतलब ए और एफ आपस में भाई या बहन है। नेक्स्ट, एफ ई की पोती है। देखिए एफ पोती है, माइनस लगाओ क्योंकि महिला के लिए हमें माइनस लगाना। एफ ई की पोती है तो ई इसका पति हो गया, तभी पोती लगेगी। तो परिवार में दो विवाहित जोड़े हमसे पूछे जा रहे हैं। पहला विवाहित जोड़ा होगा डीई, तो पहला विवाहित जोड़ा, पहला विवाहित जोड़ा बनेगा डीई, अगला विवाहित जोड़ा बनेगा बीसी। पूछा जा सकता है कि ए का एफ से क्या संबंध है, ए एफ का या तो भाई लगेगा या बहन लगेगा। हमसे क्वेश्चन में यह भी पूछा जा सकता है कि इस परिवार में कितने महिला सदस्य हैं। अब इसमें महिला सदस्य एक, दो और एक तीन, तीन महिला सदस्य हैं, परंतु आपको ए का नहीं पता कि ए पुरुष है या महिला है, तो हम महिला सदस्य निर्धारित नहीं कर सकते और ना ही इस क्वेश्चन में, ना ही इस क्वेश्चन में हम पुरुष निर्धारित कर सकते। तो डी ई, बी सी और ए एफ, ठीक है। पहला विवाहित जोड़ा डी ई, दूसरा आएगा बी सी और ए और एफ आपस में भाई बहन है। ये सारे क्वेश्चन मैंने आपको पीछे करा दिए। सी का ए से क्या संबंध है, तो भाई सी ए की क्या लगेगी, दादी लगेगी, आप देख लेना। परिवार में कितने पुरुष सदस्य हैं नहीं बता सकते हम, ना पुरुष ना महिला। इस तरीके से हमें पांच क्वेश्चन यहाँ दिए जा सकते हैं और ये पांचों क्वेश्चन उसी चार्ट से आप बना के करेंगे। आइए अगले क्वेश्चन पे। आप एक इंफॉर्मेशन हमें दी गई है, ए गुना बी का अर्थ है ए बी की बेटी है, ए माइनस बी का अर्थ है ए बी का पति है और ए गुना बी का अर्थ है ए बी का भाई। एक इंफॉर्मेशन हमें दी गई है। क्वेश्चन भाई इसमें तीन चिन्ह हमारे आ रहे हैं, एक तो प्लस, प्लस माने बेटी, माइनस माने पति और गुना मतलब भाई। इसमें हमें तीन चिन्ह ध्यान रखने हैं। प्लस का मतलब है बेटी, माइनस का मतलब है पति और गुना का अर्थ है ए बी का भाई है। तीन चिन्ह हमारे सामने है। प्लस का मतलब बेटी, माइनस का मतलब दिया हुआ है पति, प्लस का मतलब बेटी, गुना का मतलब भाई और माइनस मतलब पति, माइनस मतलब पति, माइनस का मतलब पति, प्लस का मतलब है बेटी और गुना का अर्थ था भाई। ये हमारे तीन चिन्ह थे जो हमें लगाने थे। ऊपर से जो चिन्ह हमें दिए गए ये तीनों चिन्ह हमने निकाल लिए। अब कुछ क्वेश्चन इसी आधार पे हमें बताने हैं। पहला क्वेश्चन है P plus Q minus R में निम्नलिखित में से चार ऑप्शन दिए गए हैं, पूछा जा रहा है इन चारों में कौन सा सत्य है। माइनस, प्लस का मतलब होगा, प्लस का मतलब भाई, तो जब प्लस का मतलब भाई है तो P भाई है Q का, P भाई है Q का। अगला चिन्ह माइनस, माइनस का मतलब पति, Q पति है R का, Q पति है, Q पति है R का, तो R इसकी पत्नी होगी। सबसे पहले हमने एक चार्ट यहां पे तैयार कर लिया है। अब इसके बाद पूछा जा रहा आर पी की मां है, क्या आर पी की मां है? बिल्कुल गलत। सेकंड लिखा हुआ है क्या आर पी की भाभी है? आर पी की भाभी है तो इसके भैया, इसका जो भाई है और ये भाई की पत्नी है, तो भाई की जो पत्नी होती है वो होती है भाभी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हमारा निकलेगा ऑप्शन नंबर बी। ये चिन्ह थे हमारे जिस आधार पर हमें क्वेश्चन के आंसर देने हैं। सेकंड क्वेश्चन है P गुना Q plus R में निम्नलिखित में से कौन सा सत्य है। चार चार ऑप्शन हमें दिए जाते हैं और इन चारों ऑप्शन में से एक हमसे पूछ लिया जाता है कौन सा राइट है। देखिए माइनस का मतलब है पति, P गुना Q, गुना का अर्थ है भाई, तो P भाई है किसका? P भाई है Q का, P भाई है Q का, Q plus R, plus का मतलब है बेटी, तो Q बेटी है किसकी? R की। अगर Q R की बेटी है तो P, P भी R का बेटा या बेटा है। अब क्वेश्चन में पूछा जा रहा है क्या P R का भाई है? क्या P R का भाई है? गलत, बेटा है। P R का बेटा है, बिल्कुल सही है, P R का बेटा है। ये मां होगी तब भी बेटा लगेगा, पिता होगा तब भी बेटा लगेगा, तो P R का बेटा है। माइनस का अर्थ था पति, प्लस का अर्थ हमारा था बेटी और गुना का अर्थ हमारा था भाई। ये हमारे चिन्ह थे। P plus Q गुना R, प्लस, प्लस का मतलब बेटी, P बेटी है किसकी? Q की। P बेटी है किसकी? Q की। Q का नहीं पता ये पिता है या मां है। गुना R, गुना का मतलब है भाई, Q भाई है R का, Q भाई किसका है? R का। ये हमारा चार्ट है। पूछा जा रहा है चार ऑप्शन है, इनमें से एक ऑप्शन हमारा राइट है, वो हमको इंफॉर्मेशन निकालनी है। क्या पी आर की भतीजी है? क्या पी आर की भतीजी है? बिल्कुल सही है, क्योंकि आर का ये भाई है और भाई का जो लड़की है, भाई की जो लड़की होती है वो होती है भतीजी। अगर ये बहन है तब भी ये भतीजी, अगर ये भाई है तब भी इसकी भतीजी होगी। दूसरा पी आर की बेटी है, क्या पी आर की बेटी है? नहीं, भाई की लड़की है तो गलत। क्या पी आर की चचेरी बहन है? बिल्कुल गलत। क्या पी आर की बहू है? बिल्कुल गलत। तो चारों में हमारा एक ऑप्शन राइट आ रहा है जो कि हमारा राइट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर ए।
नेक्स्ट देखिए, हमें सबसे पहले इस टाइप में सारे के सारे जो चिन्ह है वो निकालने होते हैं। P माइनस क्यू का अर्थ है पहले माइनस, माइनस का अर्थ है माँ। सेकंड हमारा जो चिन्ह है वो गुना है, गुना का अर्थ है पिता। तीसरा जो चिन्ह आ रहा है वो प्लस आ रहा है और प्लस का अर्थ है बेटी। तो सबसे पहले हमारे जो चिन्ह है, ये जो चिन्ह है इसका मतलब क्या है, ये आपको सारा निकाल लेना है। निकालने के बाद अब इसमें रखना एम माइनस एन, माइनस का मतलब माँ, एम माँ है एन की। अब एन का नहीं पता ये बेटा है या बेटी है। एन गुना टी, गुना, गुना का अर्थ है पिता, तो एन पिता है टी का। आखिरी चिन्ह है प्लस, प्लस मतलब बेटी, टी बेटी है जेड की। देखिए टी बेटी एन की भी है और की टी जेड की भी बेटी है, तो इसका मतलब जेड इसकी माँ होगी। जब इसके दोनों माता पिता होंगे तभी ये बेटी लगेगी। पूछा जा रहा है अब कौन सा जो कथन है वो सत्य नहीं है, यानी एक ऑप्शन गलत है वो पहचानना है। पहला, टी एन की बेटी है, क्या टी एन की बेटी है तो बिल्कुल करेक्ट है। एन जेड की पत्नी है, क्या एन जेड की पत्नी है, ये बिल्कुल गलत है। एम जेड की सास है, एम जेड की सास है, बिल्कुल सही है। टी एम की पोती है, बिल्कुल टी एम की पोती है, बिल्कुल करेक्ट है। तो हमसे पूछा जा रहा है इन चारों में एक इंफॉर्मेशन रॉन्ग है, रॉन्ग इंफॉर्मेशन हमें निकालनी है, जो कि हमारा सही आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर बी। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना है क्योंकि मैंने अपनी वीडियो में सारे के सारे टाइप यहाँ कवर किए हैं। तो इस वीडियो को करने के बाद तर्क शक्ति परीक्षण को हम आसानी से कर सकते हैं। और हमारा एस चांद का जो चैनल है इसको आप जरूर सब्सक्राइब करें। आगे बढ़ते हैं। ए बी का भाई है, ए भाई है बी का, ये हो गया, ए भाई है बी का। बी सी की बेटी है, बी बेटी है सी की। डी ए का पिता है, डी ए का पिता है, डी पिता है ए का। तो सी डी से कैसे संबंधित है? जब दोनों की ये माता है, ये दोनों का पिता है, इसका मतलब माता होगी। जब ये दोनों के बेटे हैं और एक पिता है तो दूसरी माता होगी। क्वेश्चन में पूछा जा रहा है सी डी से कैसे संबंधित है, सी डी की लगेगी पत्नी, तो आंसर आएगा हमारा option number B. C D से कैसे संबंधित है, अगर उल्टा होता है डी सी से कैसे संबंधित है तो आता है इसका पति। ए बी की बहन है, ए बहन है बी की, सी बी की मां है, सी मां है बी की, डी सी का पिता है, डी पिता है सी का, ई डी की मां है, ई मां है डी की।
तो पूछा जा रहा है ए डी से कैसे संबंधित है, तो ए डी से कैसे संबंधित है, तो ए डी से कैसे संबंधित है, ये दोनों, ये दोनों आपस में भाई बहन है। जब ये दोनों आपस में भाई बहन है तो इनकी माता होगी और ये माता के पिता हैं, तो डी ए से कैसे संबंधित है, ए, ए डी की क्या लगेगी। अब हमें ऑप्शन के अकॉर्डिंग चलना है, तो पहले जो नाम दिया है ए, तो ए देखिए डी की पोती होगी, तो इस क्वेश्चन का आंसर हो सकता है पोती या नातिन। इसका एक्यूरेट आंसर होगा पोती या नातिन, क्योंकि अगर ये माँ है तो माँ के जो पिता होते हैं वो नाना लगते हैं और नाना की जो बेटी की बेटी है वो लगेगी नातिन। परंतु हमें ऑप्शन के अकॉर्डिंग चलना है, तो ऑप्शन में एक ही हमारा बन सकता है जो कि हमारा राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। तो आज मैंने अपनी वीडियो में आपको सारे टाइप कवर कराए हैं और हमारे एस चांद का चैनल आप जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अपने कमेंट्स जरूर दें। आपको इस चैनल पर प्रत्येक टॉपिक पर अलग-अलग वीडियो आपको मिलेंगी, जिन वीडियो को करने के बाद आप तर्क शक्ति परीक्षण की पूरी बुक को आसानी से हम कर सकते हैं। आप अपना सजेस्ट करें, अपने दोस्तों में बताएं। थैंक यू, मिलते हैं अब अगली वीडियो में।